तो गैस आज की वीडियो होने वाली है Most Requested Widening Cream पर रिव्यू तो मैं रिव्यू करने वाली हूँ फाइजा ब्यूटी क्रीम पर बहुत सारे बहुत सारे कॉमेंट्स आये थे कि फाइजा ब्यूटी क्रीम के ओपर रिव्यू करें इंग्रिडियंट्स की डीटेल के ओपर नजर डालेंगे वह कौन से सकिन के ओपर सूटेबल होती है और कब इसे हम यूज कर सकते हैं कितने लौंग टाइम तग इसको यूज कर सकते हैं वह इस पर बात करेंगे साइड इफेक्स इसके होते हैं या नहीं इसी हम बात करेंगे साथ साहर इसके प्राइस पे हम डिस्कृस करेंगे तो वीडियो को एंड तक करना अगर आप जाना चाहते हो थाइ प्ँटी क्रीम यूज अ नहीं करने चाहिए आप यूज कर रहे हो लिए यह gray color का mark डालते हैं जिससे आपको clarify हो जागा कि yes आपके पास जो cream है वो फाइजा की original cream है ठीक है okay तो इस तरह की packaging होती है जिसमें simple सा like camera friendly नहीं होती थोड़ी shiny shiny होती है but it's okay guaranteed देते है money back guarantee कि आपके color को गोड़ा करती करती है 25 grams की cream होती है और आप देख सकते हो पूनिया ब्रदस वालों की क्रीम है simply वाईणिंग क्रीम है वैसे जनों नहीं यहाँ लिखा है फाइजा ब्यूटी क्रीम ब्यूटी क्रीम ले लो या पिर आप वाईणिंग क्रीम ले लो कुछ थोड़े बहुत इंग्रीडियन्स का होता है बट ingredients something same same होते हैं यह क्रीम आप यूज करते हो कंपनिया भो ख्लीम करती है यह आपका रंग 6-7 दिनों में गोरा कर देगी आपके स्किन पर दाख दब्बे हैं पिग्मेंटेशन हैं चाहियां वगरा हैं इसफॉर्स वगरा हैं तो वो खतम कर देगी ठीक है और ऐसा ही है जब भी आप कोई वाइटनिंग क्रीम ब्यूटी क्रीम लगाते हो तो उसके अंदर जो ingredients होते हैं जो chemicals होते हैं उनका काम होता है उस च चीज को लगाना शुरू करते हो तो फिर आपको उस चीज की आदत हो जाती है ठीक है अब आपकी skin है आपकी skin के ओब दाख दब्बे हैं चाहिया है pigmentation है of course आप चाहते हो आपकी skin clean हो जाए साफ हो जाए एकदम अच्छी हो जाए ठीक है आप आपने कोई product यूज करना शु होगी hormone changes होगा iron की कमी होगी body के अंदर या calcium की protein की vitamins की कमी होगी जिसके कारण हमें pigmentation होती है pregnancy के दौरान आपने देखा होगा या अपने analyze किया होगा आपकी घर में किसी खानान में आपने देखा होगा pregnant woman को stretch marks आ जाते है pigmentation बहुत ज्यादा आ जाता है skin बहुत खराब हो जा तो आपके जितने calcium protein होते हैं वो transfer हो रहे होते हैं तो वो divide हो रहे होते हैं फिर वो कमिया आपके face पे आपकी चीजों में नजर आती है तो आपको उस हिसाब से अपने proteins का अपने ऐसा बोल सकते हैं कि आप अपने iron का अपनी health का अच्छे ख्याल रख होगे तब जाके वो सह होगा अगर आप सोच जो क्रीमों से सही हो जाएगा तो cream temporary lage होता है permanent drugura नहीं होता permanent clean नहीं होता आप अंदर से अपनी जितनी कमिया है उसको complete करने की कोशिश करो vitamins कम है protein कम है आपके अदर iron की कमी है आपके अंदर blood की कमी है किसी भी चीज की कमी है उसको complete कर लो आपका की जबरत नहीं पड़ेगी darks the cuts भी remove हो जाएंगे अब हम बात करते हैं इसके ingredients की तो benefits मैंने आपको simple बता दिया है जब तक आप use करते हो जब तक आपको मिलता है पिर आप इसको use करना चोड़ दोगे benefits मिलना बंद हो जाता है ठीक है okay तो सबसे पहला इंका ingredient है सबसे पहला के अंदर wrinkles free बनाता है skin को fine lines free बनाता है ionize एक मतलब बहतर ingredient है बट sensitive skin के ऊपर chemical suit नहीं करते है ज्यादा तो sensitive skin के लिए इस ताना के ingredients जो whitening creams के अंदर होते है वो use नहीं किये जाते है बात करते हैं कि next ingredient की vitamin B3 vitamin B3 niacinamide होता है niacinamide अच्छा ingredient है skin को moisturize करता है skin के अंदर protein provide कर केरिटन भी बोलते है एगिंग को कम करता है साथ में skin को smooth बनाता है skin के color को इनहेंस करता है और wrinkles free बनाता है बात करते है next ingredient की जो के है vitamin E, vitamin B, E अच्छा ingredient है skin को moisturize करता है anti-oxidant देता है skin के अंदर और skin को heal करता है हम जो भी products युज करते हैं जो उससे हमें side effects होता है उससे हमे हील करता है साथ में acne scars को कम करता है skin को glow देता है skin को moisturize करता है sunburn से बचाता है hyper pigmentation से में बचाता है आप जो हमाने ingredient है को जी कैसीड है एक skin whitening ingredient धेक है ये skin केंदर जो mellaline की production होती है उसको radio करता है skin के अंदर से pigmentation को कम करता है dark spots को radio करता है acne scars का सो कम करता है या इस वटने आपको बचाता है, koji कैसे, एक्चुली में बचाने हैट कैलाता है, जो के सिकिन की जो डार के रिया होते हैं, उनको क्लीन करने का काम करते है, एक नेक्स इंग्रेजिंट है हमारा alpha arbor ten ये भी, कि skin whitening agent है, ये भी skin whitening के लिए, use के जाता है, hyperpigmentation को होता है की खार्थ project काम होता है आहद अजोCar ओर एंकिन करेंदों के वादिकें तो तो आप सो्चेएंट कि अन्धिरेड्ट स्किर है को सब्सक्राइब कर लृत्अ करते हैं कि bitoo the a लूभी जिस ओंकिते और मेंग्रेड्ट के काम करता है कि Eren बनाता है, skin को bright, healthy, bynaता है, vitamin E T be already good, okay, बात करते है next ingredient by vitamin B, this liar fine lines propriety, इसाथ में inflammation को कदम करता है skin से tipums होते है, उनको control करता है oil production को control करता है hyperpigmentation को Armenia, skin को bright है skin को healthy and bright skin BNATA है, okay 侍नल है next ingredient की citric acid citric acid क्या करता है? skin के अंदर anti-oxygen provide करता है साथ में आपके skin's skin को exfoliate करता है skin को soft smooth बनाता है as a moisturizer के तरा काम करता है और pores को भी clean करता है, dead layer को मेरी रिवफ करता है next ingredient है white oil, white oil बहुत सारी चीजों से लिया जाता है oil के अंदर, creams के अंदर, lotion के अंदर, makeup के बहुत सारी products होता है makeup remover वगरा में, इसको यूज के जाता है as a moisturization के लिए, इसको इससे आपके skin dry नहीं होती, rough नहीं होती दूसरी form होती है, जो करे服 इसकिन को calm करती है dry हम होने देदी है, इछिने से बचाती है, Irritation से बचाती है, Sun Burn से आपको बचाती है और इसकिन को soft calm behind truck, rational citrus, Visual Wax 2, Wiex के अंदर, about the same size ofa,涅ज को Chill味 background को सारी being slum औक सेकन के इडिडीशन की त awakरा को कम करता है या ने पर जा के गुद्अ पाइप झाता है या पर कुद्धी डि गिए सब्ध्रा के skin के उपर है तो कम करते हैं तो गाइस यह थे इसके इंग्रिडेंट्स बाकि एक वाइटनिंग प्रोडाक्ट है आप इसको जब लगाओगे जब आपका रंगोर रहेगा आपका रंग वापस से वैसे ही हो जाएगा कभी भी वाइटनिंग क्रीम यूज करो बीस साल के उमर से पहले कभी मस्क्राइब करना 25-20 के बाद जागे यूज करो हर्मों चेजिस होती है जब बड़े हो रहे होते हो तो इसके अंदर आपके हर्मोंश चींज होते हैं अनकी मिमपस का प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है तो जब जब यूज करो अगर आप यूज करना भी चात बढ़ेंगे अच्छे रहेंगे इसकी केरिंग होगी लगाना चोड़ दो के भाल पतले ड्राइज रहना शुरू हो जाएंगे तक है वही बात है प्राइस की बात करने तो 350 केंडर आपको मिल जाएगी ओवरॉल यूज करने का तरीका नाइट टाइम पे होता है कभी भी व पेट्स पर यूज कर लो इसके लेयर मोटी होती है तो इसकी लिए अच्छे होती है फेस के अपर में कभी सज़स्टिंग करती हूं विकास वाइट्मिंग क्रीम आप तो जब तक ही रंग देंगी फियर करेंगी जब तक आप उस यूज करोगे लगाना चोड़ दोगे वै लाइक करना मत बुलना में बिलूगे नेक्स वीडियो में अलाहफ़ेश